मैं गारंटी देता हूं मेरे प्यार पर भक्तों कि एक घंटे के भीतर में कोई भी स्त्री होगी आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी। यदि आप किसी भी स्त्री को अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं, उस स्त्री के दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, चाहते हैं कि वह स्त्री आपसे प्यार करे, आपसे शादी करे, मनचाहे काम करे, आपके प्यार में तड़पे, तो सिर्फ एक बार लहसुन का ये vashikaran totka कर दीजिएगा। मेरे प्यार भक्तों, यदि आपसे कोई लड़की नहीं पटती है, आप उसको पल भर में अपने वश में करना चाहते हैं, अपने काबू में करना चाहते हैं, अपने प्यार में तड़पाना चाहते हैं, तो लहसुन का ये शक्तिशाली vashikaran totka जरूर कीजिएगा। मेरे प्यार भक्तों, जादू टोना में एक ऐसा भी कुछ विधि होता है जिसको करते ही पल भर में जो काम दो घंटे में पाँच घंटे में होता है वो काम दस मिनट में हो जाता है। वही vashikaran में होता है। vashikaran में आज मैं एक ऐसा विधि आप सभी को बताऊंगा जिसको करते हैं कोई भी स्त्री होगी आपके प्यार में पल भर में दीवानी हो जाएगी। यदि आपका vashikaran पाँच घंटे दस घंटे में होने वाला है तो आपका एक घंटे में ही आपका काम हो जाएगा, वह स्त्री एक घंटे के भीतर ही आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी। मेरे प्यार भक्त, यदि vashikaran कर कर के आप थक चुके हैं, vashikaran करते हैं प्यार बात नहीं करता है, vashikaran नहीं होता है, तो आप सिर्फ एक बार इस लहसुन के vashikaran totka को जरूर कीजिएगा। और करने का सही तरीका क्या है जिससे कि एक बार में ही वो स्त्री आपके प्यार में दीवानी हो जाए, आज मैं आप सभी को बताऊंगा, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा। और हाँ, हमसे vashikaran करवाना है फ्री में, तो आप अपना नाम और अपने प्यार का नाम एक साथ में लिख करके ज़्यादा से ज़्यादा नीचे कमेंट में करें और वीडियो लाइक कर दिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए बताते हैं आप सभी को मेरे प्यार पर भक्तों कि लहसुन से घर बैठे बैठे किसी भी स्त्री को हमेशा के लिए अपने प्यार में दीवानी कैसे बनाना है, कैसे किसी भी स्त्री को अपने काबू में करना है, मनचाहे स्त्री को पाना है, मनचाहे काम करना है। चलिए बताते हैं। सबसे पहले आपको चार लहसुन का दाना लेना है। ध्यान से देखिएगा, लहसुन का चार दाना लेना है। इसी चार दाने से कोई भी स्त्री होगी आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी। जो लड़की आपसे पटती नहीं है, बात करती नहीं है, वही लड़की आपसे खुद बात करने लगेगी, आपसे प्यार करने लगेगी। करना क्या होगा, चार आपको लहसुन का दाना लेना है। लहसुन आप सभी को आसानी से मिलेगा, ऐसा बात नहीं है कि नहीं मिलेगा, ठीक है ना। और ये जो vashikaran आपको करना है घर बैठे ही करना है, कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही आप चार लहसुन का दाना ले लीजिएगा, उसके बाद में आप क्या कीजिएगा, ध्यान से देखिएगा। इस लहसुन के दाने को लेकर के सबसे पहले आप एक लहसुन का दाना कोई भी उठा ले। उठाने के बाद में आप क्या कीजिएगा, अपने मन में उस स्त्री के बारे में सोचे, उस स्त्री को याद करें जिस स्त्री को अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं। जैसे ही आप उठा लीजिएगा लहसुन के दाने को, मैं जो मंत्र बता रहा हूँ इस मंत्र को बोल करके इस पर फूंक लगा दीजिएगा। जैसे ही कीजिएगा एक घंटे के भीतर भीतर में वह स्त्री आपके वश में हो जाएगी, आपसे प्यार करने लगेगी, आपके प्यार में दीवानी होकर आपके लिए बेचैन हो जाएगी। बहुत सारे ऐसे मेरे प्यार पर भक्त हैं जो कि vashikaran करके थक चुके हैं, तो जैसे ही इस vashikaran totka को करेंगे प्यार पल भर में बात करने लगेगा। कोई भी स्त्री होगी पल भर में दीवानी हो जाएगी, ठीक है ना। इसको लेना है, मंत्र बोलना है, मंत्र को सुन लीजिए। मंत्र इस प्रकार से है। ओम कामाक्षी देवी कामाख्या देवी अमोकी मैं वस्मनाय कुरु कुरु झटिति फट स्वाहा। इस मंत्र में आपको अमुकी के जगह पे उस स्त्री का, उस प्यार का नाम बोलना है जिसको अपने प्यार में तड़पाना चाहते हैं। जैसे ही मंत्र पूरा बोल दीजिएगा, आप इस मंत्र में आपको क्या करना है, मंत्र बोलते समय उस स्त्री को याद करना है जिसको अपने वश में करना चाहते हैं। मंत्र जैसे ही पूरा होगा इस पर फूंक लगाइएगा और इसी प्रकार से इस मंत्र को सिर्फ सात बार बोलना है। कितने बार? सिर्फ सात बार। सात बार बोल करके इस पर फूंक लगाइएगा, इसको अलग रख दीजिएगा। इसी प्रकार से यहाँ पे जो तीन बाकी का लहसुन का दाना है इस पे भी उसी प्रकार से सात सात बार आपको मंत्र बोल करके फूंक लगाना है। उसके बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। इस लहसुन के दाने को लेना है और अपने सर से छुआ करके पैर से होते हुए उतार देना है। दो लहसुन का दाना कोई भी लेकर के आप अपने तकिए के नीचे रखें या आप अपने बिस्तर के नीचे रखें, इसके बारे में किसी को बताना नहीं है। और दो लहसुन का जो दाना है इसको लेकर के यहाँ फेंक-, फेंकना है, जो जब बता रहा हूँ, ठीक है ना। जैसे ही फेंकिएगा आपका काम हो जाएगा। उसके पहले मैं बता दूँ आप सभी को कि vashikaran का सही विधि क्या है, जिसको करते ही कोई भी स्त्री होगी आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी पल भर में ही, एक बार में। करना क्या होगा, सबसे पहले vashikaran करने से पहले स्नान आपको करना है, साफ कपड़ा धारण करना है और एक काला धागा अपने दाहिने हाथ में बांध करके vashikaran करना है। जैसे ही vashikaran कीजिएगा, vashikaran में सफलता मिलेगी, पल भर में प्यार आपसे बात करने लगेगा। बाकी का जो लहसुन का दाना है इसको लेना है। लेने के बाद में आप उस स्त्री के छत या छप्पर पे फेंकें जिसके लिए आप vashikaran कर रहे हैं, जिसको वश में करना चाह रहे हैं, जिसको अपने प्यार में तड़पाना चाह रहे हैं। जैसे इतना कर दीजिएगा, उसी दिन से एक घंटे के भीतर भीतर में यह असर दिखाना शुरू करेगा और पूरी तरह से वो आपके प्यार में दीवानी होकर खुद आपसे मिलना चाहेगी, कांटेक्ट करना चाहेगी, आपके बगैर नहीं रह पाएगी। यह आजमाया गया vashikaran totka है। इससे बहुत सारे लोगों का काम हो चुका है। मैंने इससे बहुत सारे लोगों का vashikaran भी किया हुआ है, बहुत सारे लोगों को बतलाया था, सबका काम हो चुका है। यदि आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। और आपकी जो भी समस्या है तो आप अपना नाम और अपने प्यार का नाम लिख करके नीचे कमेंट में ज़रूर भेजें।